के वीडियो में हम बात करेंगे गेस्टा प्रो kit टेबलेट के बारे में। गेस्टा प्रो kit टेबलेट के फायदे क्या होते हैं, किस तरह से इसका इस्तेमाल किया जाता है, इसकी डोज क्या है, इसके साइड इफेक्ट क्या है, इसका कंपोजिशन क्या है और ये किस कंपनी द्वारा मार्केट में बेचा जाता है, इसकी प्राइस क्या है, जानेंगे सब कुछ इस वीडियो में। तो उसके लिए आप इस वीडियो में बने रहें। दोस्तों, गेस्टा प्रो kit टेबलेट कुछ इस तरह के कागज के कॉटन बॉक्स में आता है, जिसे बनाती है जुवेंटस हेल्थ केयर कंपनी, जो कि काफी अच्छी और जानी मानी कंपनी है। दोस्तों, एक किट की प्राइस की बात करें तो लगभग ये अभी के समय ये पांच सौ रुपए के लगभग एक किट मिल जाता है। गेस्टा प्रो टेबलेट दोस्तों अनचाहे pregnancy को खत्म करने का एक बहुत ही आसान तरीका है। दोस्तों, कई बार हम आ, कुछ लोग जो है अवैध संबंध बनाते हैं, अवैध संबंध बनाने के बाद वो प्रोटेक्शन का इस्तेमाल नहीं करते, जिसके चलते अनजाने में pregnancy ठहर जाती है और उस pregnancy को खत्म करने के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों, बहुत से लोगों की फैमिली जो है कंप्लीट हो गई है, यानी कि दो तीन बच्चे हो गए हैं और अब वो बच्चे नहीं चाहते, फिर भी उन्हें अनचाहे में pregnancy ठहर जा ठहर जाती है और उस pregnancy को वो गर्भपात कराना चाहते हैं, तो उन कंडीशन में इस गैस्ट्रोप्रो kit टेबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। इससे जो है चौसठ दिन के अंदर की pregnancy बहुत ही आसान और सरल तरीके से हो खत्म हो जाती है। दोस्तों, गैस्ट्रोप्रो kit टेबलेट जो है इसके कंपोजिशन पे नजर डालें तो इसमें जो है आपको एक किट में पांच टेबलेट देखने को मिलती है, जो कि सेक्शन ए और बी में बटा रहता है। सेक्शन ए में एक टेबलेट होती है जिसका कंपोजिशन होता है mifepristone, जो कि 200 mg में होता है, और सेक्शन बी में आपको चार गोलियां देखने को मिलती हैं, जो कि होता है misoprostol, जो कि 200 mcg में होता है। दोस्तों, ये एक एलोपैथिक ड्रग है जो कि pregnancy को terminate करने में काफी हद तक काम करता है। दोस्तों, वैसे तो pregnancy खत्म करने के दो तरीके होते हैं, एक मेडि मेडिसिन द्वारा, दूसरा जो है सर्जिकल द्वारा। पहले तो मेडिसिन द्वारा लोग ट्राई करते हैं, अगर मेडिसिन से उनका गर्भपात नहीं हो पाता तो उन कंडीशन में वो सर्जिकल ऑप्शन वो चुनते हैं, जो कि डॉक्टर द्वारा किया जाता है। और गैस्ट्रोप्रो टेबलेट दोस्तों, आप इसे अपने मन से ना इस्तेमाल करें, इसे जब भी इस्तेमाल करें तो अपने नज़दीकी किसी लेडीज डॉक्टर से जरूर सलाह लेने के बाद ही इसका इस्तेमाल करें।
दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा टेबलेट है जो कि अनचाहे pregnancy को खत्म कर देता है। दोस्तों, लेकिन ये चौंसठ दिन के अंदर के pregnancy को ही खत्म करता है। अगर आपकी pregnancy जो है सत्तर दिन, अस्सी दिन, नब्बे दिन यानी कि तीन महीने के लगभग के pregnancy हो गई है तो उन कंडीशन में ये गर्भपात नहीं करता और आपकी pregnancy जो है सही तरीके से नहीं टर्मिनेट होती। दोस्तों, गैस्ट्रोप्रो टेबलेट की डोज की बात करें तो इसे जो है लिया जाता है जो कि सेक्शन ए ए की गोली जो होती है आ, इसे जो है फर्स्ट नाइट यानी कि पहले दिन की पहली रात को खाना खाने के बाद एक गोली ले लिया जाता है रात में, और दूसरे दिन आप इसे इस तरह से ले सकते हैं, चार गोली होती हैं सेक्शन बी में, तो सेक्शन बी की एक गोली सुबह में ले लें दूसरे दिन, और और दूसरी गोली रात में सोने के टाइम, और तीसरे दिन भी आपको सेक्शन बी की जो है फर्स्ट गोली सुबह में लेनी होती है और सेकेंड गोली जो है रात में लेनी होती है, यानी कि तीन दिन में खाकर आपको इस किट को खत्म कर देना होता है। और दोस्तों, ये टेबलेट जो है आप pregnancy पॉजिटिव होने पर ही इस्तेमाल कर सकते हैं। पॉजिटिव अगर निगेटिव आता है तो उन कंडीशन में आप इस्तेमाल ना करें। और दोस्तों, इसे जो है पीरियड मिस होने के बाद ही इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपका पीरियड जो है आ, सात दिन, दस दिन, पंद्रह दिन या बीस दिन लेट हो रहा है तो उन कंडीशन में सबसे पहले आप प्रेगा न्यूज से अपनी pregnancy टेस्ट करें। अगर दो लाइनिंग डार्क आती हैं तो समझ लीजिए कि आपकी pregnancy ठहर गई है। अगर सिंगल लाइन आती है तो समझ लीजिए कि आपकी pregnancy नहीं ठहरी है। डबल लाइन पे ही, डबल लाइन आने पर ही इस्तेमाल करें। दोस्तों, कई बार क्या होता है कि पीरियड मिस होने के और भी वजह हो सकते हैं, जैसे कि अगर आपको बहुत ज्यादा कमजोरी होता है या फिर आपके बॉडी में खून की कमी होती है तो उन कंडीशन में आपका पीरियड जो है 10 से 15 दिन या 20 दिन लेट हो जाता है। और जैसे ही आपके बॉडी में खून की कमी दूर होती है, शरीर में कमजोरी दूर होती है, तो आपका पीरियड जो है आ जाता है। तो इसीलिए इस किट को जल्दीबाजी में इस्तेमाल ना करें। पीरियड मिस होने के सात से दस दिन के अंदर आप प्रेगा न्यूज से पहले चेक करें, पॉजिटिव आने के बाद ही इस टेबलेट को इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों, ये थे इसके यूज और डोज के बारे में। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके साइड इफेक्ट के बारे में। दोस्तों, इसे जो है जो स्तनपान महिलाएं कराती हैं वो अगर इस्तेमाल करना चाहती हैं तो एक बार अपने नजदीकी डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही इस्तेमाल करें। इसके साइड इफेक्ट निम्न देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि दोस्तों इस टेबलेट को लेने के बाद आपको हो सके तो फर्स्ट नाइट से ही आपकी ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाए, नहीं तो सेकेंड नाइट या थर्ड नाइट से ब्लीडिंग आना स्टार्ट हो जाता है। और ब्लीडिंग जो है दस, सात से दस दिन या बारह दिन लगातार चलती रहती है। उसके बाद अगर आपका pregnancy पूरी तरह से टर्मिनेट हो गया है तो ब्लड आना बंद हो जाता है। लेकिन अगर आपकी पीरियड जो है यानी कि ब्लीडिंग दो दिन चार दिन रुक कर फिर स्टार्ट हो जाता है, तो उन कंडीशन में आप सबसे पहले एक अल्ट्रासाउंड कराएं और देख लें कि जो प्रेगनेंसी टर्मिनेट हुआ है यानी कि जो शिशु आपने ख़त्म किया है, नष्ट किया है, उसके कुछ पार्ट्स आपके बच्चेदानी में तो नहीं न रह गए हैं। अगर बच्चेदानी में बच्चे का थोड़ा सा भी अंश रह जाता है तो आपको रुक रुक कर ब्लीडिंग होती है और आपका प्रेगनेंसी जो है सही तरीके से टर्मिनेट नहीं हो पाता। तो उन कंडीशन में आपको सर्जिकल abortion करवाने की ज़रूरत पड़ती है, जो कि एक लेडीज डॉक्टर करती है। और इस किट को खाने के बाद अगर 10 दिन बाद आपका ब्लीडिंग पूरी तरीके से बंद हो जाता है तो समझ लीजिए कि आपकी प्रेगनेंसी जो टर्मिनेट वो 100% हो गई है। लेकिन अगर रुक रुक के ब्लीडिंग हो रहा है अल्ट्रासाउंड करवाने में, तो तुरंत आप अल्ट्रासाउंड करवाएं और उसमें देख लें कचड़ा तो नहीं रह गया है बच्चेदानी में। तो इस तरह करके इसके इस्तेमाल करें। इसके साइड इफेक्ट की बात करें तो इसके निम्न साइड इफेक्ट हो सकते हैं। अगर फर्स्ट नाइट को आप जब टेबलेट लेते हैं तो आपको चक्कर आ सकता है, उल्टी जैसा हो सकता है, सर में दर्द, पेट खराब होना या फिर चक्कर आना, इस तरह के कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं, या फिर पेट में दर्द। तो इसलिए इस टेबलेट को कभी भी इस्तेमाल करना हो तो उल्टी और पेट दर्द की दवा और बुखार की दवा साथ में जरूर रखें, तब इस टेबलेट को इस्तेमाल करें, नहीं तो अचानक रात में आपको इन दवाओं की जरूरत पड़ सकती है। तो यह था दोस्तों गैस्ट्रोप्रो kit table के बारे में सब कुछ। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको काफी अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को जरूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक।